हेलो फ्रेंट्स विल्कम बैक टो मैं चैनल मैं हुरूपा और आज मैं आ गई हूँ एक हिल्दी लंच बॉक्स के रेसिपी के सब और वो है सोया चांग्स पुलाओ आप सब लोग को तो पता ही है सोया चांग्स हिल्द के लिए कितना अच्छा है और आज ये पुलाओ में बन प्रेशर गुकर में लेकिन एकदम खिला खिला पुलाओ हमारा बिंद कर रेडी हो जाएगी तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं प्रेशर गुकर में सोया चांग्स पुलाओ लेट्स बिगीन तोया चांग्स पुलाओ बनाने के लिए मैंने ले लिए हैं 250 ग्राम सोया च दूंगी 20 मिनिट के लिए 20 मिनिट के लिए 20 मिनिट बाद मिलती हूँ 15 मिनिट सो गए है और मेरी सोया चंग सभी रेडी है एकदम देख लीजिए फूल कर एकदम रेडी है जितना भी एकसेस वाटर था उसको मैंने निकाल दिया है तो इसके अंदर अभी कुछ मसाला एट कर यह खरेंगे 2 तेबल स्पून कर्ट जाई हाफ टी स्पून सॉल्ट ठीचिली पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और ऐन सारे चीजी को मिक्स कर दिजिये पाट चैए देख लिए सारे चीजी अवहना मिक्स हो गये है तो यह इसको 15 मिनिट के लिए रग दिए यह पुलाव बनाने के लिए और क्या क्या इंग्रेडियंस में चाहिए एक बड़ा सा इसका ओनियन ऐसे थिनली स्लाइस किये हुए एक मीडियम सा इसका टमाटर इसको भी फाइनली चॉप्ट कर लिया है थोड़ा सा गार्लिक क्लोप्स उसके साथ सा तिन ग्रीन चिली थोड़ा सा कॉरियंडर लिप्स फाइनली चॉप्ट किये हुए चिंजर अट गार्लिक पेस्ट वान टीस्पुन साथी सा थमें चाहिए वान टीस्पुन सॉल्ट एंड हाप टीस्पुन हल्दी पावडर में यूज़ करूंगी रिफाइन ओईल इधर पे में यूज़ कर रही राइ गरम मसाला पावडर हाप टीस्पुन जीरा पावडर हाप टीस्पुन रेचिली पावडर और में उसकर राइस ब्रान ओल तो चलिए शुरू करते हैं तो देख लिजिए 15 मिनिट हो गए है और सोया चंग्स हमारा एकदम मैरीनिट होकर रेडी है और साथ ही साथ राइस भी हमारा वाटर सोक करके एकदम रेडी है तो चलिए अभी कुकर चड़ाते है क्योंकि यह सोया चंग्स पुलाव मैं बनाऊंगी कुकर में बहुत इजी तरीके से लेकिन खाने में एकदम मस्त बनीगा घर में जरूर एक बाट राइ कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं यह क शिली और जीरा जीरा ऐ दिलत को थोड़ा सअ फोड़ा सफाइ कर लेंगे आ masked कर देंगे अन्यन अन्यन को ब्लीन के तो प्राइक दीखे कर दिए एकाइ कुछ पैस्ट देंग क्लोपs 5 थोड़ा अद्वाra कर लेंगे आड़िकु चुबी देंगे जिंजर अड़ी के पेस्ट के टाइड़ा आटर पेस्ट साथ मिला के फ्राई कर लेंगे कर देंगे सॉल्ट और धाल्बी पाउदर मिला देंगे इसके मिला दीजिए एड कर देंगे टोमाटर और मिला देंगे इसको भी साधी तब ठोड़ा सा प्राइड कर लेंगे प्लेम को मीडियम में कर दीजे और इसके अंदर एक चर दीजे सोय चंस मारिनेट कीए हुए आटिप कर दिजे अभी मिला दीजिए सारे चीजों को एक साइसे मिलाएए अभी आट कर देंगे सारे सुखे मसाले जैसे रेट चिली पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर गरम मसाला पाउडर और अमचूर पाउडर अब मिला देंगे देख लीजिए सारे चीजों को मैंने मिला दिया है तो इसके अंदर अभी आट कर देंगे कोरियंडर लिप्स चॉप्ट किया फिर तीन ग्रीन चिली इसको मैंने स्प्लीट कर दिया है और अभी इसको थोड़ा सा पाच मिनिट के लिए कुप कर लीजिए देटीजिए है सोड़ी चंग्समरा तुटकीप्राकूख हो गए है उपर से ओएल आ रहा है इस तना हमये पुराकूख दिना हूगा आपत्त आपके कर देंगे राइस इस में आपका हातों से मिला देंगे बस हलका हातों से मिला दिजिए आइसे और अभी वाटर भी एट कर देंगे 300 ml आइसे कर दीजिए और मिला दीजिए एक बद और अभी धटकन लगा के दो सीटी लगा लेंगे दो सीटी लगा के मैं मिलती हूँ तो मैंने दो सीटी लगाने के बाद 10 मिनिट ओट किया तो अभी लगकन हटाएंगे और चिक कर लेंगे देखिए मेरा सोया पुलाव अभी रेडी है तो चलिए अभी इसको साप कर देते हैं देख लीजिए कितना खिला खिला बने है न वैसे बनाईए प्रिशर को कर में बस बाच मिनिट में बनकर रेडी हो जाएगी लिकिन खिला-खिला चाओल एक दम सोया चांक्स पुलाव अभी रेडी है देख लीजिए मेरा सोया चांक्स पुलाव अभी रेडी अट साब्ड कैसा लगा मेरा रेसिपी अगर अच्छा लगे ना तो मेरी चैनल को सब्सक्राइ कर लेना और इतने अच्छे अच्छे रेसिपीस के नोटिफिकेशन के लिए निचे बेल बटन को भी दबा देना तो आज के लिए इतना ही तिल देन टेक केर बाई बाई